हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with Vishal Singh में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं UP Scholarship 2024 को लेकर। बहुत से मन में आपके डाउट हैं क्योंकि अब स्टेटस आपके अपडेट होने लग चुके हैं, क्योंकि जो होम स्क्रीन पे स्टेटस तो होता है कुछ इस तरह का शो हो रहा है, आप सभी को दो तरह के देखने को मिल रहा होगा और कुछ इस तरह देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा सत्यापित नहीं है, और यहाँ पे देख रहे होंगे सत्यापित मतलब यहाँ पे कुछ लिखा ही नहीं आ रहा है, और ये सही है या गलत, और जो सत्यापित ये लिखा आ रहा है ये कैसे सही होगा, और बहुत और सारे भी जैसे pending at institute level, forward at institute level, आपको अब क्या आगे करना होगा कि जिससे हमारा भी स्टेटस शो हो। आपको बहुत सी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं स्टेटस से लेकर। तो फिलहाल इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए, और हमारे चैनल पे पहली बार आते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम चैनल का, आप वहां से ज्वाइन हो सक हो सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल से, और आप मुझे पर्सनल भी मैसेज करके अपना स्टेटस सेंड करके जो भी आपका क्वेश्चन है और आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए कि अब आपको क्या करना है, आपको बहुत ही डिटेल्स में बताने वाले हैं। तो आइए हम चलते हैं स्टेटस की तरफ। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि इस, इस स्टेटस में कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा सत्यापित नहीं है, सत्यापित नहीं है, ये कुछ दिन पहले का है, अभी मतलब हमको लगता है एक वीक पहले का है। और मैंने स्क्रीनशॉट लेकर मैं मेरा ही आप देख सकते हैं विशाल सिंह, यहाँ पे आप देख सकते हैं, और ये सत्यापित नहीं है। लेकिन कैसे मेरा सही हो गया अब देखेंगे। आज का ये जो स्टेटस आपको दिख रहा होगा ये सही है, ये आपका सही है, देख रहे होंगे यहाँ पे कुछ लिखा नहीं आ रहा है, कैसे ये सही हो गया है, कैसे सही हो गया अभी हम बात करेंगे सबसे लास्ट में ये कैसे सही हो गया। अभी हम बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बात के लिए कि आपको सबसे पहले तो इस तरह का स्टेटस आपको शो हो रहा होगा एक तरह से। सबसे आप नीचे जाएंगे तो आपको शो हो रहा होगा यहाँ पे सत्यापित नहीं है, ये तो शो ही हो रहा होगा, लेकिन नीचे यहाँ पे शो हो रहा होगा कि रिसीव बाय इंस्टीट्यूट, मतलब रिसीव बाय इंस्टीट्यूट का मतलब आपका क्या हुआ कि आपका जो फॉर्म आपने सबमिट किया था कॉलेज में वो रिसीव कर लिया गया है, आपके कॉलेज के द्वारा रिसीव कर लिया गया है। अभी आप वो फॉरवर्ड नहीं किया गया, केवल अभी आपके कॉलेज पे रिसीव किया कर लिया गया है, और घबराने की बात नहीं है। इसकी बात अभी हम करेंगे, इसकी बात करेंगे अलग से, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी बस मैं इसकी बात कर रहा हूँ रिसीव बाय इंस्टीट्यूट जिसका भी शो हो रहा है कि उनकी कोई भी घबराने की बात नहीं है, उनका इंस्टीट्यूट अपने कॉलेज से वो रिसीव कर लिया गया है उनका फॉर्म। दूसरा आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा कि forward by institute, forward by institute मतलब आपको जो भी आपका फॉर्म आप जमा किए थे आपके कॉलेज से फॉरवर्ड कर दिया गया है समाज कला-, समाज कल्याण विभाग को, समाज कल्याण विभाग को यहाँ पे फॉरवर्ड कर दिया गया है, और आपको बस अब वेट करना है अपने स्टेटस अपडेट होने का।
तीसरा यहाँ पे बात आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कि pending at institute level, pending at institute level मतलब आपके कॉलेज के द्वारा ना तो आपके फॉर्म को अभी रिसीव किया गया है और ना ही उसे फॉरवर्ड किया गया, कोई नहीं किया गया। पेंडिंग एट इंस्टीट्यूट लेवल केवल अभी पेंडिंग में है। अगर आपने कॉलेज में जमा कर दिए हैं, अगर आप कॉलेज में जमा कर दिए हैं फॉर्म को, तो घबराने की बात नहीं है। मैक्सिमम मैं बता रहा हूँ, maximum two week, maximum two week का समय लगता है यहाँ पे आपकी कॉलेज को रिसीव करने के लिए। तो टू वीक से अगर आपका ज़्यादा हो रहा है फॉर्म तो आप अपने कॉलेज पे एक बार ज़रूर अपनी फॉर्म को जांच कर लीजिए कि फॉर्म कहीं इधर उधर तो नहीं हो गया, कहीं आपका छूट तो नहीं गया। तो आप, आप जांच कर लीजिए टू वीक्स। टू वीक्स से अगर नहीं हुआ है तो आप अभी वेट करिए, आपका अपडेट हो जाएगा। यहाँ पे या तो रिसीव कर कर लिखा आएगा, नहीं तो डायरेक्ट आपका फॉरवर्ड लिखा आएगा, ठीक। उसके बाद आप फाइन कैसे मालूम चलेगा कि आपका फॉर्म रिसीव कर लिया गया है चाहे फॉरवर्ड कर दिया गया है। देखिए यहाँ पे ये आपको शो हो रहा होगा इतना सा कि इसमें मैं मार्क्स आपका शो हो रहा होगा, उसके बाद कितना मार्क्स पाए हैं, रिजल्ट आपका कौन सा शो होगा और अटेंडेंस। यहाँ पे तीन चीज़ें, यहाँ पे आपको चार चीज़ें शो हो रही होंगी। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे अटेंडेंस, इस आप देखेंगे कि यहाँ पे 86% अटेंडेंस है, लेकिन आपको मैं बता दूँ आपका 75% से अगर यहाँ पे कम दिखा रहा है अटेंडेंस कम है 75% से, तो आपका स्कॉलरशिप आने में दिक्कत होगी, आपके स्कॉलरशिप आने में दिक्कत होगी। इसलिए आप अपना अटेंडेंस मेंटेन रखिएगा, क्योंकि बहुत सालों से अटेंडेंस पे ध्यान दिया जा रहा है स्कॉलरशिप्स को लेकर। और आप एक बार अच्छे से मिला लीजिएगा कि हमारा क्या जो भी हम मार्क्स पाए हैं सही है या नहीं, और कितना ऑब्टेंड मार्क है, मतलब एक बार जांच कर लीजिएगा, नहीं तो करेक्शन के टाइम में इसे सही किया जा सकता है। लेकिन अटेंडेंस वाला करेक्शन के टाइम में नहीं होता है, एक कॉलेज से सही होता है। तो आप अपने कॉलेज से मिलकर बात कर लीजिएगा कि हमारा अटेंडेंस कितना चढ़ा है। ये जो चार चीज़ें मैंने जो बताई हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको समझ लीजिएगा। अगर आपको नहीं समझ में आता तो आप मुझे भी मैसेज कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट है कि यहाँ पे सत्यापित नहीं है, तो क्या नहीं सत्यापित है? संबंधित विश्वविद्यालय एवं एफिलिएटिंग एजेंसी द्वारा संस्था की मान्यता। आप ध्यान से पहले लाइन को पढ़िएगा जहाँ तक कामा दिया गया है कि मान्यता, यहाँ तक आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हमारी जो संस्था की मान्यता, इतना तो आप समझ में आ रहा होगा कि आपकी जो संस्था की मान्यता क्या हुआ, एफिलिएटिंग एजेंसी द्वारा, एक एफिलिएटिंग एजेंसी है जो सभी भी सभी कॉलेजों को जांच करती है स्कॉलरशिप से रिलेटेड कि वहाँ पे कुछ दिक्कत तो नहीं है, कोई स्कैम तो नहीं है इसका स्कॉलरशिप से लेकर, तो मतलब जांच करती है, या वहाँ के पाठ्यक्रम को जांच करती है, पाठ्यक्रम का वर्ष एवं अध्ययनरत वर्गवार वास्तविक छात्र वास्तविक छात्र संख्या की प्रामाणिकता प्रामाणिकता को डिजिटल हस्ताक्षर से ऑनलाइन सत्यापित नहीं किया गया। आप देख सकते हैं नहीं किया गया जिसका भी, तो मतलब वो आपको ये, आपको कुछ नहीं करना है, ये आपके कॉलेज की जिम्मेदारी है अपने पूरे डाटा को एफिलिएटिंग एजेंसी को फॉरवर्ड करना। वो अपने पूरे डाटा को पहले तो समाज कल्याण विभाग को फॉरवर्ड करता है कॉलेज आपका, समाज कल्याण विभाग आपके एफिलिएटिंग एजेंसी को फॉरवर्ड करता है। तो अभी तक मतलब फॉरवर्ड नहीं किया किया गया है, तो आपको कब तक वेट करना है, ये कब तक सही होगा, तो ये होगा जनवरी, जनवरी लास्ट तक, जनवरी या लास्ट तक या फरवरी में ये चीज़ें सही हो जाएंगी। मतलब करेक्शन से पहले मैं आपको बता दूं 12 फरवरी से पहले ये चीज़ें सही हो जाएंगी। 12 फरवरी से पहले सत्यापित नहीं है या सत्यापित है, जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे सही हो जाएंगे 12 फरवरी से पहले। देखेंगे कि आपको यहाँ पे नीचे यहाँ पे दिख रहा होगा कि पेंडिंग एट इंस्टीट्यूट लेवल, मतलब यहाँ पे अभी पेंडिंग में है, लेकिन तब भी आपको पेंडिंग में है तभी तो आपका शो हो रहा है, सत्यापित नहीं है। लेकिन आपको फिर से यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ भी आपको देख रहे होंगे कि यहाँ भी पेंडिंग है, लेकिन यहाँ पे वेरीफाई हो गया है। तो आपको मैं बता दूँ बहुत ही जल्द मेरा स्टेटस अपडेट हो जाएगा, क्योंकि कॉलेज से फॉरवर्ड कर दिया गया है और समाज कल्याण विभाग को पूरी डाटा कॉलेज ने दे दिया है और समाज कल्याण विभाग भी यहाँ पर एफिलिएटिंग एजेंसी को यहाँ पर डाटा दे चुका है, तो इसलिए सत्यापित हो गया है। ये तो पहले का एक, एक वन वीक और ये अब का ये स्कॉलरशिप आपके स्क्रीन पे है, स्कॉलरशिप का स्टेटस, और ये पहले का है। तो अभी तक अभी भी बहुत से छात्रों का इस तरह शो हो रहा है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये सब काम आपके कॉलेज का है, केवल आपका काम था कॉलेज में सबमिट करना फॉर्म, आप सबमिट कर चुके हैं। बस आपको अगर दो वीक से ज़्यादा हुआ तो कॉलेज में याद दिला दीजिएगा कि सर अभी भी मेरा शो नहीं हो रहा है, चाहे रिसीव बाय इंस्टीट्यूट या फॉरवर्ड बाय इंस्टीट्यूट, अभी भी नहीं शो हो रहा है मेरे स्कॉलरशिप के स्टेटस में, तो एक बार आप याद दिला दीजिएगा अगर आपका टू वीक से, टू वीक से अगर ज़्यादा हुआ है फॉर्म सबमिट करने पे। तो फिलहाल था इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, नहीं तो मेरे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। तो फिलहाल था इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में और भी अन्य जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।